हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो देखो बच्चों, अभी हमने कौन से चैप्टर को शुरू किया है, तो चैप्टर नंबर एट, और इसमें देखिएगा हमारा जो लेक्चर नंबर वन है ना वो ऑलरेडी कंप्लीट भी हो चुका है। तो लेक्चर नंबर वन में हमने क्या-क्या समझा था, तो हमने समझा था कि इंडस्ट्री किसको कहा जाता है और जब हम इंडस्ट्री को सेटअप करते हैं तो कौन-कौन सी बातों का ध्यान हमें रखना पड़ता है। इसके अलावा हम लोगों ने टाइप्स ऑफ इंडस्ट्रीज भी देखी थी, अलग-अलग टाइप के इंडस्ट्री, तीन टाइप होता है ना, एक होता है हमारा स्मॉल, दूसरा होता है मीडियम, तीसरा होता है हैवी इंडस्ट्रीज, ठीक है। तो ये सारी चीजें हम डिस्कस कर चुके थे। अब चलो हम पहुँच गए हैं हमारे अगले टॉपिक पे, which is agro based industries, ठीक है। अब ये एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज क्या होते हैं स्टूडेंट, देखिए सिंपल सी बात है, एग्रो को ना आप एग्रीकल्चर से जोड़ सकते हो, एग्रो को आप किससे जोड़ सकते हो, एग्रीकल्चर से जोड़ सकते हो। तो याद रखना जो भी इंडस्ट्री एग्रीकल्चर के ऊपर बेस्ड होती है ऐसे इंडस्ट्री को हम क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज कहते हैं, ठीक है। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बताती हूँ, ये जो शुगर मिल हमने देखा था, शुगर मिल, ठीक है, शुगर मिल किसके ऊपर डिपेंड है, जो अ, खेती से, जो एग्रीकल्चर से प्रोडक्ट मिल रहा है, एग्रीकल्चर से क्या मिल रहा है, शुगर केन यानी कि गन्ना, ठीक है। क्योंकि जब गन्ना रहेगा, शुगर केन रहेगा, तभी जाके ये फैक्ट्री जो है ये काम कर पाएगी। तो ये वाली जो इंडस्ट्री है ना वो किसके ऊपर बेस्ड है, ये एग्रीकल्चर के ऊपर बेस्ड है, तो वो किसमें आ जाएगा, एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज में आ जाएगा। वैसे ही टेक्सटाइल इंडस्ट्री होगा, ये फिर या फिर ये जो गुड़ बनाने वाला कारखाना है ये भी तो किसके ऊपर बेस्ड है, उसी के ऊपर बेस्ड है, क्योंकि शुगर केन से ही गुड़ भी बनाया जाता है, समझ रहे हो। तो ऐसे इंडस्ट्रीज को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज कहते हैं, ठीक है। I hope this is clear to you. चलो अब हमारी टेक्स्ट बुक में चलते हैं। तो देखो स्टूडेंट, जैसे कि आप सभी लोग जानते हो कि हमारा भारत कैसा देश है, कृषि प्रधान देश है, यानी कि यहाँ पर मुख्यतः क्या किया जाता है, खेती किया जाता है और अलग-अलग प्रकार के जो, अ, प्रोडक्ट्स हैं वो यहाँ पर उगाए जाते हैं खेती के अंदर, ठीक है। And different types of agro based industries have come up. In addition to this industries processing agricultural product have also developed. यानी कहने का मतलब क्या है, अब क्योंकि हमारे देश में अलग-अलग प्रकार की खेती में चीज़ें उगाई जा रही हैं तो क्या होगा वहाँ पर, अ, मतलब हमारे देश में इससे रिलेटेड जो आपके, अ, ख-, अ, ये इंडस्ट्रीज है वो भी लगाई जाएँगी, सही बात है ना। तो ऐसे इंडस्ट्रीज को ही हम लोग क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज कहते हैं। अब देखो इसमें क्या-क्या इंक्लूड होता है, जैसे कि डेयरी का इंडस्ट्री हो गया, फ्रूट प्रोसेसिंग इंडस्ट्री होगा, क्योंकि फ्रूट भी कहाँ से मिलेगा, वही एग्रीकल्चर से ही तो मिलेगा। फिर, अ, फूड, अ, ये हो गया फूड प्रोसेसिंग है ना, जैगरी मेकिंग, ओके, मतलब गुड़ बनाने वाला मैंने आपको बता ही दिया था, ठीक है। तो इंडस्ट्रीज जो है वो किसके ऊपर डिपेंड होती है, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट के ऊपर डिपेंड होती है, राइट। और इनको, अ, हर जगह मान लीजिए आपको ये हर जगह देखने के लिए मिल जाएगा, सर्वत्र देखने के लिए मिल जाएगा। And this also has been developed of heavy industries like textile industry and sugar, ठीक है। देखो ये भी तो इसी के ऊपर बेस्ड है, टेक्सटाइल और शुगर, मैंने आपको एग्जाम्पल में बता भी दिया था। तो ये होते हैं आपके एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज। तो आपसे ना एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री का अगर एग्जाम्पल पूछा जाए तो आप ये सारे बता सकते हो, इसको ना अंडरलाइन कर लो।
Dairy industry, fruit processing, food processing, jaggery making, फिर उसके बाद यहाँ पे टेक्सटाइल एंड शुगर इंडस्ट्री, ये सभी किसके ऊपर बेस्ड है? एग्रीकल्चर के ऊपर ही बेस्ड है, इसीलिए ऐसे इंडस्ट्री को क्या कहा जाता है? एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज कहा जाता है, ठीक है। चलो अब हम आगे चलते हैं, यहाँ पे बात करेंगे प्यारे दोस्तों इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की। अब ये इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट क्या है, तो देखो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट का मतलब यही है कि आपके शहर में किसी क्षेत्र में है ना, वहाँ पे इंडस्ट्रीज लगाई जा रही है, इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है, ठीक है। तो किस प्रकार से ये होता है जरा हम इसको समझते हैं। ओके, क्या क्या दिया गया है, चलो बच्चों पढ़े पढ़े आइए। देखिए, The establishment of industries and industrial development have an important role in the economic development of a country. यानी किसी भी कंट्री के इकोनॉमिक डेवलपमेंट में ये जो इंडस्ट्रीज है ना स्टूडेंट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि अगर आपके यहाँ पे ज़्यादा इंडस्ट्रीज होंगी मतलब आप क्या करोगे, आप तरक्की कर सकते हो, इंडस्ट्रीज होंगी उनका डेवलपमेंट होगा, आप यहाँ पे अलग अलग प्रकार के क्या करोगे, सामान बनाओगे जिसका आप एक्सपोर्ट भी कर सकते हो, विदेशों में उसको बेच भी सकते हो। इससे क्या होगा, जो आपका फॉरेन एक्सचेंज है मतलब जो विदेशी मुद्रा भंडार है वो भी बढ़ेगा, यानी आपके देश के लिए फायदा है अगर आपके यहाँ पे जो इंडस्ट्रीज हैं वो डेवलप हो रही हैं तब, ठीक है। तो यहाँ पे वही सारी बातें दी गई हैं। फिर industrial development is essential for improving, किस लिए ये इंपॉर्टेंट है, standard of living and increasing the per capita income of a citizen, ठीक है। यानी देखो इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से क्या होता है, जो लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है ना ये भी बढ़ता है। आप बोलेंगे कैसे, देखो जैसे इंडस्ट्री आपके एरिया में सेटअप हो गई, अब यहाँ के जो लोग हैं वो जाकर के इंडस्ट्री में काम करेंगे और ज़्यादा पैसे कमाएंगे। हर एक व्यक्ति प्रति व्यक्ति आय यानी कि पर कैपिटा इनकम जो है वो यहाँ पे बढ़ता हुआ आप लोगों को दिखाई देगा। पहले इस गाँव के लोग बेरोजगार थे, लेकिन वहां पे आ गई इंडस्ट्री, अब सब लोग काम कर रहे हैं, सब लोग पैसा कमा रहे हैं। अब अगर पैसा कमाएंगे तो अच्छे से रहेंगे ना, उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जो है वो बढ़ जाएगा, समझ रहे हो? तो हाँ बिल्कुल, तो इसीलिए बोला गया है कि इंडस्ट्री की वजह से क्या होता है, लोगों का जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है ये बढ़ता है। इसके अलावा जो पर कैपिटा इनकम है, प्रति व्यक्ति आय, ये भी बढ़ती है। The citizen of a country get employment है ना, इनको रोजगार मिलते हैं एंड their life style, उनके जो जीने का तरीका है वो भी इंप्रूव हो जाता है। पर कैपिटा इनकम जो है वो ऊपर चला जाता है, यानी कि पर व्यक्ति आय, ठीक है। There is an increase in the export of finished products. मैंने बताया ना आपको कि अब अगर हमारे यहाँ पे इंडस्ट्रीज हैं तो जो भी हम प्रोडक्ट बना रहे हैं वो हमारे कंट्री में तो बिकेगा ही, एज वेल एज बाहर के जो देश हैं वहां पर भी हम क्या करेंगे प्यारे दोस्तों, एक्सपोर्ट करेंगे, यानी कि उधर हम सप्लाई करेंगे। तो ये भी इसका एक बेनिफिट है। So this results in an increase in the foreign exchange reserves. अगर हम बाहर सामान बेचेंगे विदेशों में तो जो हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स है यानी कि विदेशी मुद्रा भंडार, वो भी बढ़ेगा, ठीक है। For all these reasons it is necessary to give a fillip to industrialisation in a country. तो ये सारे रीजंस की वजह से जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है ना, इंडस्ट्रियलाइजेशन, इसको बढ़ावा देना चाहिए। ओके, तो सरकार भी इसके लिए बहुत सारे प्रबंधन करती है। जानते हैं आप सभी लोग, जो सरकारें हैं ना, <coughs> वो क्या करती हैं, जैसे किसी शहर में, किसी क्षेत्र में ना, पहले से ही इंडस्ट्रीज लगाने के लिए जो क्षेत्र है, जो रीजन है, वो फिक्स कर दिया जाता है कि यहाँ पे हम क्या लगाएँगे, इंडस्ट्रीज लगाएँगे। और जो इंडस्ट्रियल एरियाज होते हैं ना, उनको विशेष प्रकार से छूट भी दी जाती है टैक्सेस में, वाटर में, इलेक्ट्रिसिटी में, ताकि वो ऐसा सरकार क्यों करती है, क्योंकि सरकार को मालूम है कि अगर हमारे यहाँ पे इंडस्ट्रीज बढ़ेंगी तो क्या होगा, हमारा ही फायदा होगा, हमारे देश का ही विकास होगा। इसीलिए सरकार भी स्पेशल छूटें उसमें देती रहती है, मतलब कंसेशन मिलता रहता है। ठीक है दोस्तों, देखिएगा यहाँ पर देख लो, industries have an important role in the economic development of a country. Economic development में इनका बहुत बड़ा योगदान होता है। ओके, तो इसीलिए सारी कंट्रीज जो है वो अपने एफर्ट्स लगाती है, प्रयास करती हैं कि क्या हो, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट हो उनके यहाँ। ठीक है, तो इसीलिए वो क्या करते हैं, देखिएगा जो सरकारें हैं वो स्पेशल, स्पेशल कंसेशन क्या करते हैं, कंसेशनल रेट्स प्रोवाइड करते हैं इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, वाटर और टैक्सेस का। समझ में आया, मतलब वाटर में भी टैक्सेस में भी वो थोड़ा बहुत छूट देते हैं ताकि ये जो इंडस्ट्री है इसको बढ़ावा मिले और ये और आगे की तरफ बढ़ पाए। ठीक है, अब देखो यहाँ पे एक इंडस्ट्रियल ये पढ़ेंगे हम लोग कॉर्पोरेशन जो Maharashtra का है, Maharashtra industrial development corporation M I D C जिसको कहा जाता है। एंड it was established, कब ये एस्टेब्लिश किया गया देखिएगा, एक अगस्त 1962 in Maharashtra the state government establish the Maharashtra industrial development corporation. इसी को इन लोगों ने क्या किया था, Maharashtra की सरकार ने इसको डेवलप किया था, इसको एस्टेब्लिश किया था। कब किया था, 1 अगस्त 1962 को, याद रखिएगा। ठीक है, तो क्यों किया था, मतलब इसको इसीलिए किया था ताकि ये इस क्षेत्र में काम कर पाए, है ना। And thought it it set up industries in every district of the state. ठीक है, मतलब हर एक डिस्ट्रिक्ट में क्या करेंगे, यही इंडस्ट्रीज को सेटअप करने का काम किया। Through this the decentralisation of industries is expected throughout the state. और इसके जरिए क्या हुआ, ये सेटअप करने की वजह से जो आपका इंडस्ट्रीज है ना वो हर एक, मतलब वो स्टेट में, स्टेट में पूरा क्या हो गया, फैलो फैल गया। डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब क्या होता है, देखो एक तो सेंट्रलाइजेशन होता है, दूसरा डिसेंट्रलाइजेशन। सेंट्रलाइजेशन मतलब एक जगह पे आना, डिसेंट्रलाइजेशन मतलब फैल जाना। ठीक है, तो जब सरकार भी अगर प्रयास करेगी, ठीक है, एमआईडीसी की स्थापना कर रही है तो इंडस्ट्रीज तो बढ़ना तय है, है ना। तो इंडस्ट्रीज इसकी वजह से क्या हुआ है, इसका डिसेंट्रलाइजेशन हो, होता हुआ हमें देखने के लिए मिलता है। ठीक है, अच्छा अब ये देख लेते हैं, और जैसे Maharashtra में ये एमआईडीसी की स्थापना की गई है, इसी प्रकार से जो हमारे दूसरे स्टेट्स हैं वहाँ पर भी इस प्रकार के कॉर्पोरेशंस बनाए गए हैं, है ना। In this industrial states very often auxiliary industries have been establish. इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो सारे आपके इंडस्ट्रियल एरियाज है ना, यहाँ पर किस प्रकार की इंडस्ट्रीज लगाई जाती हैं, ऑक्सिलरी। ठीक है, ऑक्सिलरी का मतलब क्या होता है कि जो एक दूसरे के सहायक इंडस्ट्रीज है ना वो वहाँ पे लगाई जाती है। जैसे एक इंडस्ट्री में बन रहा जो चीज़ ना वो ये वाली इंडस्ट्री के काम आ सकता है। ठीक है, तो ऐसी इंडस्ट्रीज को लगाया जाता है जो एक दूसरे के क्या होते हैं बच्चों, पूरक होते हैं। ठीक है, इन एडिशन एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज वो भी लोकल लोगों को मिलती है, जो भी वहाँ पर रहने वाले लोग हैं उनको काम मिलेगा। Okay, in this industry industrial states various facilities necessary for the industries have been made available. ठीक है स्टूडेंट्स, समझ आ गया। तो एमआईडीसी भी आप समझ चुके हो मेरे ख्याल से। चलो अब हम चलते हैं थोड़ा आगे और हम बात करते हैं यहाँ पर ज्योग्राफिकल एक्सप्लेनेशन की। चलिए अब आ, बहुत सारे एडवांटेजेस हैं। किसके एडवांटेजेस हैं? इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के, राइट। और इसके अलावा डिसएडवांटेजेस भी है। आप सोचेंगे डिसएडवांटेजेस क्या है, हमें तो एडवांटेजेस पता है बच्चों, डिसएडवांटेजेस भी होते हैं, ठीक है। यानी इसका कुछ गलत प्रभाव भी होते हैं। क्या प्रभाव होते हैं? जैसे आपने इंडस्ट्री लगा दी, अब इंडस्ट्री लगाओगे तो क्या होगा, इंडस्ट्री आप फैक्ट्री लगा रहे हो तो उसमें से धुआँ भी तो निकलेगा, धुआँ हमारे पर्यावरण को गंदा करेगा। या फिर आपने शुगर की मिल लगाई है उसमें से जो गंदा पानी निकलेगा, अगर आप ऐसे इसको नली नालियों में या फिर किसी बंजर ज़मीन पे भी, मतलब किसी अगर ज़मीन पे भी आप उसको डाल रहे हो तो ज़मीन भी कैसा हो जाएगा, इनफर्टिलिटी उसमें आ जाएगी, ठीक है। तो अगर इसके फायदे हैं तो इसके नुकसान भी है दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। Because of industrialisation the youth, देखो इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से क्या होता है, जो हमारा यूथ है ना उसको रोजगार मिलता है, मैंने आपको पहले ही बता दिया था। फिर उसके बाद उनका जो पर कैपिटा इनकम है, प्रति व्यक्ति आय है, वो भी बढ़ता है, राइट। इसके अलावा और क्या होता है, और अगर हम एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स के ऊपर बेस्ड इंडस्ट्रीज लगाते हैं तो जो किसान लोग खेती कर रहे हैं, खेतों में जो उगा रहे हैं, उससे उनका भी तो फायदा होगा, तो ये भी देख सकते हो आप लोग। Such industries not only result in the agricultural development but also the economic development of a country. अब इन इंडस्ट्रीज की वजह से बस एग्रीकल्चर डेवलपमेंट नहीं होता, इसके अलावा मतलब दोनों होती है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी होता है, एज वेल एज जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है लोगों का, ये भी हमें बढ़ता हुआ दिखाई देता है, ठीक है, समझ गए। अब देखो यहाँ पर ना हम लोग एक और प्रकार की इंडस्ट्री की बात करने वाले हैं, विच इज इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाली इंडस्ट्री, ठीक है। आप सोचेंगे ये कौन सी इंडस्ट्री है, अरे होती है ना इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड वाली इंडस्ट्री, जो जिसका काम होता है बाय यूजिंग द कंप्यूटर, ठीक है। देखो यहाँ पे मैंने पहले ही बटन दबाना चालू कर दिया, कीबोर्ड होता है ना, बटन दबाते हैं ना हम लोग, ठीक है। तो इस इंडस्ट्री में क्या क्या आ सकती है, देखो जैसे कोई इंजीनियरिंग वाला कुछ काम कर रहा है, कोई आ, क्या बोलते हैं डेटा साइंस का बहुत उसमें एक्सपर्ट कोई है, है ना, तो वो आईटी इंडस्ट्री में काम करेगा, या फिर कोई सॉफ्टवेयर बनाता है, कोई ऐप बनाता है, तो ये सब किसमें आ जाएँगे, इसी इंडस्ट्री में आएँगे, क्योंकि ऐप की कंपनी होती है, ऐप वाले भी बहुत पैसे कमाते हैं, ठीक है, ऐसा वैसा मत समझना, ऐप बना बना करके काफ़ी पैसे कमा लेते हैं। इसके अलावा सॉफ्टवेयर्स वाली कंपनीज होती हैं, ठीक है, वो सभी किसमें आते हैं, आईटी इंडस्ट्री में आते हैं। तो ज़रा हम इसकी बात कर लेते हैं, देखिएगा geographical explanation. Information technology is an important engineering branch in today's world. In this branch, work is carried out by computers. यानी कि इस ब्रांच में क्या होता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और यहाँ पे कंप्यूटर से काम होता है। इस इंडस्ट्री में India has made rapid rapid progress, यानी कि इंडिया में इस इंडस्ट्री को लेकर के काफी ज्यादा प्रोग्रेस हमें देखने के लिए मिलता है, है ना। अब देखो अगर इस इंडस्ट्री में किसी को काम चाहिए तो उसके पास क्या होना चाहिए, स्किल होना चाहिए। तो आप समझिएगा ये इंडस्ट्री किसके ऊपर बेस्ड होती है, स्किल्ड मैन पावर के ऊपर बेस्ड होती है, यानी कि क्योंकि सभी को कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए, पढ़ा लिखा होना चाहिए, है कि नहीं, इसीलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके स्टूडेंट्स, समझ आया। अब देखो ये इंडस्ट्री में किस प्रकार से काम होता है, तो देखो जो भी इंफॉर्मेशन सर्च करनी रहती है टेक्निकल नॉलेज की या फिर जो भी चीज़ें हैं, है ना, तो उसको क्या किया जाता है, इंटरनेट से निकाला जाता है, मोबाइल या फिर कंप्यूटर के जरिए। देखिएगा Searching for technical information, obtaining, analysing and compiling it. मतलब जो भी नॉलेज आप निकाले उसको क्या कर रहे हो, पहले ऑब्टेन करोगे, एनालाइज करोगे, फिर उसको कंपाइल कंपाइल करोगे, ठीक है, फिर उसको प्रेजेंट भी कर सकते हैं ग्राफिकली, राइट, या फिर मतलब जैसा भी चाहिए वो लोगों के सामने हम प्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। And all this information is obtain from the internet. और ये सारा इन्फॉर्मेशन हमें कहाँ से मिलता है, कंप्यूटर से या फिर इंटर मतलब कंप्यूटर से मिलता है, कंप्यूटर से नहीं, इंटर से, इंटरनेट से मिलता है ऑन कंप्यूटर या फिर हमारे मोबाइल फ़ोन में। देखो आपको पहले ये सब छोड़ो, मैं आपको एग्जांपल बताती हूँ। आपको किसी टॉपिक के बारे में सर्च करना है, ठीक है, तो आप क्या करोगे, इंटरनेट पे जाओगे या तो कंप्यूटर ले लोगे या फिर मोबाइल फ़ोन ले लोगे, उसमें आप सर्च करोगे, फिर जो भी डेटा आया है आप उसको एनालाइज करोगे, रिसर्च करोगे उसके ऊपर, फिर उसको पूरा डेटा सब अच्छे से देखने के बाद उसको कंपाइल करोगे, है ना। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे करोगे, समझ आया? कंपाइल यानी क्या, पूरा एक उसका एक मतलब उसको सारी चीज़ें जो भी आपने इधर उधर से चीज़ें इकट्ठा किया उसको एक साथ लेकर के आओगे, ओके। और ये सब जानकारी हमें कहाँ से मिलती है, इंटरनेट से मिलती है, हमारे कंप्यूटर में या फिर मोबाइल में या फिर और भी डिवाइसेस होते हैं ना, टैबलेट वगैरह होते हैं उसमें, ठीक है। और देखिएगा यहाँ पर, अब देखो ये इसकी वजह से ना और भी कुछ इंडस्ट्रीज हैं जो डेवलप होती हैं। जैसे कौन सी इंडस्ट्री प्यारे बच्चों, ये स्पेशल सॉफ्टवेयर वाली इंडस्ट्री जो इसी में आती है, ठीक है। मतलब यहाँ से एक और बिजनेस जो है वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल सकता है, जैसे जो कंपनीज सॉफ्टवेयर बनाती है। देखो अगर आप कोई काम कर रहे हो ना, कंप्यूटर वाला ही, IT वाला ही, तो उसमें सॉफ्टवेयर की भी जरूरत पड़ती है। सॉफ्टवेयर क्या करता है, आपके काम, काम को आसान कर देता है। कई प्रकार के सॉफ्टवेयर अभी भी मौजूद हैं और सॉफ्टवेयर बनाने वाले भी कोई कंपनी होती है जो सॉफ्टवेयर बना करके आप लोगों को देती है, फिर आप उसका यूज़ करते हो, ठीक है, समझ आ रहा है। तो ये भी एक इंडस्ट्री के रूप में काम आ, मतलब करता है, आप समझिएगा। फिर today there is an increase in the use of computers and technology, बिल्कुल ये इंक्रीज हुआ है कंप्यूटर्स और टेक्नोलॉजी का use. There is a great variety in the types of information collected and it is all it is used all over the world, ठीक है। चलो ये आपको समझ में आ गया इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी वाली industry. Now let us see the most important most important topic of this chapter which is social corporate social responsibility, ठीक है। मैंने इसको इतना इंपॉर्टेंट क्यों बोला है बच्चों, देखो जो आपके बिजनेसेस है ना, बन बस उनका इतना ही काम नहीं होना चाहिए कि बस खाओ पचाओ, यानी कि बस कमाओ कमाओ कमाओ। देखो जैसे सोसाइटी से ही तो ये लोग कमाते हैं ना, जो भी बिजनेस आप बढ़े हुए इतना आगे तक देख रहे हो, ये कैसे इतना आगे बढ़े हैं, क्योंकि लोगों ने उसको सपोर्ट किया है, उस कंपनी के सामान को खरीदा है। क्योंकि कोई भी बिजनेस है वो हमारी वजह से ही चलता है, क्योंकि हम जब वो कंपनी का सामान यूज़ करेंगे तभी तो वो आगे बढ़ पाएगी। अगर हम उस कंपनी का सामान ही यूज़ ना करें तो वो कंपनी तो बेचारी डूब जाएगी, है ना। तो जब हम उसको इतना हेल्प कर रहे हैं उसको आगे बढ़ने के लिए, तो इस कंपनीज का भी क्या बनता है, दायित्व बनता है, कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है जो वो निभाए। जैसे कि वो क्या करे, सोशल वेलफेयर का कुछ काम करे, है ना, एजुकेशन में अपने प्रॉफिट का कुछ हिस्सा दान कर दे, मतलब एजुकेशनल सेक्टर्स को, एजुकेशनल कोई इंस्टीट्यूशन है उसको, या फिर जो हॉस्पिटल्स हैं मतलब लोगों को क्या करे, जैसे लोगों से कमाया तो लोगों में उसको खर्चा करना चाहिए और पूरा नहीं आ, कितना आ, अपने प्रॉफिट का कुछ पार्ट वो खर्चा कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे टू परसेंट दिया गया है, मैं आपको दिखाती हूँ। ठीक है तो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको समझ में आया, यानी कि बिजनेसेस जो है ना, इनके कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है समाज के प्रति। अगर आप समाज से पैसे कमा रहे हो, है ना तो आपकी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि जो पिछड़े वर्ग के लोग हैं, जो वीकर सेक्शन हैं, ठीक है, उनको आगे लाने की कोशिश की जाए और ऐसे बिजनेस जो है वो करते भी है। कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी जो उनका सामाजिक दायित्व है, उसको निभाने की कोशिश भी करते हैं, ठीक है। तो when industrialist और a group of industries work for the betterment of the society, यानी जब इंडस्ट्रियलिस्ट या फिर ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज क्या करते हैं, सोसाइटी के बेटरमेंट के लिए काम करते हैं, है ना, and betterment of the society and for the conservation of the environment, environment को बचाने के लिए काम करते हैं, it is known as the corporate social responsibility. तो इसी को हम क्या कहते हैं प्यारे दोस्तों, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कहते हैं, ठीक है। तो देखिएगा हम किस प्रकार से जो बिजनेसेस हैं वो किस प्रकार से अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभा सकते हैं। देखो हमारी जो सरकार है ना वो किस पे जोर दे रही है कि जो इंडस्ट्रीज लोग हैं ना वो जिनका भी इनकम, जिनका भी मतलब टर्नओवर कितना है, प्रॉफिट अगर पाँच करोड़ तक का हो जाता है, जिनका भी पाँच करोड़ या फिर उससे ज़्यादा, उनको एटलीस्ट क्या करना चाहिए, दो परसेंट जो है अपने प्रॉफिट का कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी में लगाना चाहिए। मतलब समाज के लिए, समाज के कल्याण के लिए उनको अपना दो परसेंट पैसा लगाना चाहिए। आप सोचिए पाँच करोड़ कमा रहे हैं तो उसमें से बस दो परसेंट बोला गया है, तो इसी के ऊपर जो हमारी सरकार है वो जोर दे रही है, ठीक है। वो किस किस प्रकार से ये सारी चीज़ें कर सकते हैं, the provision of educational facilities, educational facilities provide करके, and facilities related to health, health से रिलेटेड कुछ रिलेटेड कुछ फैसिलिटीज प्रोवाइड करते हैं, the development of the village और रीजन, ठीक है, and establishing centres for people like environmental development centres. तो ये सारी चीज़ें वो कर सकते हैं, यानी लोगों के भलाई का काम कर सकते हैं, ठीक है। There is a tax rebate on the amount spend by the industry. अब देखो ये क्या है, देखो जो हमारी सरकारें हैं ना वो भी क्या करती हैं, जो भी ये अच्छा काम करता है कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी में, है ना, तो यहाँ पे इनको टैक्स में ना छूट भी दी जाती है। अगर वो कहीं पे चैरिटी को दान कर रहे हैं, कोई चैरिटी ऐसी है जो लोगों की भलाई का काम कर रही है, कोई अनाथालय है उसको वो दान कर रहे हैं, तो इसमें ना उनको छूट दे दी जाती है कि अगर आप ये अच्छा काम कर रहे हो तो फिर आपसे टैक्स नहीं लिया जाएगा। सरकारें भी इसको सपोर्ट करती हैं। तो सोचिए कितनी अच्छी बात है, है कि नहीं, ठीक है। तो बस ये था आपका last topic corporate social responsibility. I hope this is clear to you. अब उसके बाद यहाँ पे ये बॉक्स में ना कुछ दिया है, मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ, आप मन करे तो पढ़ लेना, वरना ठीक है नहीं पढ़ोगे तो भी। इंडस्ट्रियलाइजेशन एंड एनवायरनमेंट, देखो स्टूडेंट्स हमने कहा ना कि इंडस्ट्रियलाइजेशन अच्छी बात है, अच्छी बात है, हमारे देश का विकास होगा, बिल्कुल होगा, ठीक है। लेकिन आपको बत, एक बात बताऊं, अब देखो हमने इंडस्ट्रीज लगाई है तो इंडस्ट्रीज से मैला पानी भी निकलता है, केमिकल वाली चीज़ें भी निकलती हैं, सब वेस्ट, ठीक है, इसके अलावा धुआं भी निकलता है, तो ये सब मिलकर के क्या कर रहा है, कर रहा है, हमारे जो पर्यावरण है, हमारा जो एनवायरनमेंट है उसको नुकसान पहुंचा रहा है। इसीलिए बहुत ज़रूरी हो जाता है कि प्रॉपरली क्या किया जाए, जो इंडस्ट्रीज़ के वेस्ट है ना उनको अच्छे से डिस्पोज किया जाए ताकि वो भविष्य के लिए मतलब पर्यावरण के लिए खतरा ना उत्पन्न करे, ठीक है। तो बहुत ज़रूरी है कि प्रॉपरली वेस्ट का डिस्पोजल किया जाए, उसको अच्छे से मैनेज किया जाए। ठीक है दोस्तों, समझ आ गया। और ये IT hub आप देख सकते हो। और और मुझे क्या दिखाना था, और water literacy the need of the hour, यानी कि ये जो वाटर लिटरेसी है ना, लिटरेसी तो हमने सुना था, लेकिन ये वाटर लिटरेसी क्या है तो बच्चों मैं आपको बता रही हूँ। देखो पानी की कमी, जैसे हम जानते हैं कि हमारे इस अर्थ के ऊपर स्वच्छ पानी बहुत कम है, इसीलिए क्या करना चाहिए, पानी का हमेशा आ, कैसे यूज़ करना चाहिए, बचा बचा के, बचा बचा के मतलब जितना यूज़ है उतना ही करो उसका यूज़, ऐसे फालतू में नहीं कि आप पानी बहा रहे हो, ऐसा सब आपको नहीं करना चाहिए। ठीक है दोस्तों, क्योंकि पानी अगर ख़त्म हुआ तो लाओगे कहाँ से, इसीलिए यहाँ पर इसमें क्या बोला गया है कि सबके पास नॉलेज होना चाहिए कि पानी को हम किस प्रकार से मैनेज करें। जैसे बारिश आती है ना, तो बारिश का पानी आप इकट्ठा कर सकते हो अपने घर का, कुछ बना दो ऐसा टैंक जैसा जिसमें आपके छत का पूरा पानी जा करके इकट्ठा हो जाए, आप उसका यूज़ कर सकते हो। तो पानी का मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, है ना। अगर अभी भी नहीं संभले तो फिर आगे चल करके प्रॉब्लम हो सकती है। ठीक है, तो बस ये था आपका चैप्टर, देख लीजिए, ये हमने कंप्लीट कर लिया है। अब उसके बाद आता है इसका एक्सरसाइज। तो एक्सरसाइज के वीडियोस तो आपको मिल ही जाएंगे, मैंने बताया ही है, ठीक है ना, कहाँ पर मिलेंगे वही प्लेलिस्ट में जाकर के देखना, सब कुछ मिल जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, आपको हमारे वीडियोस कैसे लग रहे हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। बाकी सब कुछ आपका कंप्लीटेड है हर एक सब्जेक्ट, तो जाइए जाकर के पढ़ाई कीजिए। मैथमेटिक्स के भी सारे वीडियोस आपके अपलोडेड हैं, क्लास एट्थ मैथमेटिक्स के हर एक प्रैक्टिस सेट मैंने कराया हुआ है। तो बस अब आप पढ़ते रहिए अच्छे से, और कुछ भी डाउट रहे तो बताना ज़रूर, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।